हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं बॉक्सिंग चैंपिंशिप टू जिरो वन जिरो और आज वो मैच जिसका आपका बहुत बेस सबरी से इतजार था जी हाँ हैविवेड टाइटल मैच और ब्लू कॉर्णर से पेश कर रहे हैं दो वन और अगे किसी की ना चली वाली इनको इनको चैलेंज करने आज रेड कॉर्णर से आ रहे हैं वेरी ब्रेव टारन बॉक्स कमान कॉर्ण, कमान कॉर्ण, कमान कॉर्ण बहुत ही इंट्रेसिव माच उने वाला है लेट में तल्यू गाइज यह दोनों खिलारी अपने भीजगा चैंपियन्स हैं मुकाबला बराबरी जाहें, अब देखना है आज का मैच कॉन जीता है जी हाँ और हुम है क्या देख रहे हैं टॉर्ण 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 लवटा चैंपिर देख रहा है वाल्देन वाली जहादा आगे बद बड़ा फाल्ट को उसका इस्टेमनाई ज्यादा है सब्जाए इराद उसको इसको अगा गुट देख दो आज़ो जाज़ो जाज़ो ओपनेंड भी आंख में आख काल कर एक और उसके पंच को मिश करके एक कांटर अटैक को जाए वाज़ शाबाश शाबाश वर शुक्तVR. मुषूर लागन। और यह क्या है कि तोरंण वाली पर बाटी पढ़िए है? तृरण वाली पर पाड़ी पर्देनार मुषी!? ब्हूर लागन! इस राउन में तो Torischer ने काफी अच्छा कम बैक किया वाली को घइका दिया कि वो भी कितने टक करके बोक्सर है अली क्या हो अ क्या हो तुम्हे..च़़ तुम्हारा जोश्य जुरूवड भाई वहाँ थानरजीय तंचयाँ वहाँ रानरजीय गुट मस्रावर आछार। के जई देखते हैं राउन्ट्री जड़ी है. राउंड थी शूरो होने वाला. यह आज देखते हैं के वाली वापिस फर्म मे आसता है यह नहीं? चोरिन भी हार माननने वालों में से नहीं है. कामुए तेरा! काड़ थरा! काड़ थरा! एक अई एप उर्क रप सुपक्राइ भाली डिए jsे अरुब मैंकर अगया जा अगया अगया, एक रुपार वाली इस में सबुपार वाली इस विर गुपार सुपक्रा जारुब 1 1 2 3 4 5 5 6 7 8 9 10 अबरेट्ट, फिश्वए। अबरेटेटरेटरेटरेटरू अबरेटरू झाली? वाली को कुछ देहा है प्लीज प्लीज प्लीजूडगा प्लीज को कुछ देहा है प्लीज प्लीज रिया दूलाइगे प्लीज दूलाइगे प्लीज थॉए दिखे ने खुरवेस दूलीको बालेको गाँ भाग रहा हुद तुम? मैं हही नी जानो यार इस यह तुम्हारे पॉकेट में क्या है? पॉकेट में कुछ नहीए यार क्या एजे में तुम्हारे ये गन ये ये गन कहां से तुम्हारे पास नहीं भाई मेरी बात सुनो मेरी बात सुनो ये गन नहीं है देखो गोली मत चला ना अरे यार मेरी बात तो सुनो यह लाइटर है गन नहीं है क्या मतलब पे तुमारा यह देखो देखो में देखाता हूं फ्लीस फ्लीस देखे I'm sorry वाली मर चुका अगर यह सब कैसे हो गया कुछ समझ में नहीं हा रहा खुश बढ़ गई तिल में ठंड़क तुम मुझसे बात कर रहे हूं? हाँ, तुम से तुम कहना क्या चाहते हूं यह जो सब हुआ है वो मेरी वाज़े से हुआ है हाँ वाले की बहुत कुमारी वाज़े से हुआ तॉरें यह बगवास करो तॉरें मैं कोई बगवास रहा हूं मैं अगता ही अशे नहीं मादेगा अब इसके हलावाद तुम कई भी कह सकते हुआ देखे बेटर यही होगा कि आप अपना मूँ बंद रखे याँ प्रेस ओले ख़ए, सब सुन रहे है इना बाद की हंगावाबत गळा कीजे है मैं कोई हंगामा नहीं गळा काँ हूँ सच सुनने का सब गोटिगार है मैं इने सच सुनाना हूँ अच्छा? और वो सच क्या है? सब मैं भी तो सुनूं सची है कि तुमने जान बुच्छ कर वाली के च्छाती पर पंच्वारा क्योंकि तुम्हे पदा था इसके दिल में कुछ हुआ था एक पहिना पहले था यही कोई एक्सिदेट नहीं है एक लैंग मज़ा रहे मज़ा मैं सब समझ चुका हूँ आपनों किशार आपनों करें जान पुछकर जान पुछकर वाली को भाड़े मैं नहीं छोड़ूँगा किसको भी हाँ मैं कोई बत्विशी निगा रहा हूँ क्यों रहा है यहां पर सर इस आदमी का दिमाग खराब हो गया इसी की वज़े से वाली की बाड़ी को अभी तक एम्बुलेस में नहीं ले जाए जा सका नहीं जब तक जांच परताल पूरी नहीं हो जाती वाली के बाड़ी यहां से नहीं जाएगी अब इतने यकीन के साथ कैसे के सकते हैं कि यह प्लांट है यह एक एक एक्सिंडल मौद भी तो हो सकती है बॉक्सिंग है कोई बच्चों का खेल नहीं है हर रोज बॉक्सिंग करते वे बॉक्सेज घाल हो जाते हैं यह तो नहीं सर यह एक्सिंडल मौद नहीं है और इस बात का मेरे पास सबूत है क्या सबूत है सर आप इसकी बात के बच्चाश बोट कि वाली को एक छोड़ा जा हार्ट अटेक आये था हार्ट अटेक? हाँ सर तो पिर आपने इसे खेल ले क्यों दिया? सर वो हार्ट अटेक मामली थे इसलिए हमने यह बात चुपाता रखी आखरी इस बचारों को ऐसे भी तो कमाने थे वाक्सिंग छोड़ देता तो खाता के तो हो सकता यह उस हार्ट अटेक से ही मर गया? नहीं सर यह हार्ट अटेक वाली बात तो रहन को बालूम थी और इसलिए इसलिए चान बुचकर वाली के चाती कर्मुकता मारा ताकि यह फॉरान मठ जा यह पहली बात पचाना तो जरा मुश्किल है आप दूसरी बात बताईए सर दूसरी बात मैं इन लोगों के सामने नहीं बताना जाता है क्या बोड रही है इंसान? सर आप लोगे इसकी हामे हामिला रहे है एक मिनट इधर आई आप दिलिए मताईए क्या है वह दूसरी बात? सर वह दूसरी बात यह है कि मैच शुरू नहों से पहले जब मैं चेंजेंग उरूम के सामने से गुजर रहा था समझ गया? टांट वहीं सर आफ वेकर मत किची सब ते ही आ रहे है इस फाइट के बाद वली कोई फाइट नहीं करेगा जाबाश बुट बुट मेरे बच्छे सर आपने ही तो बॉक्सिंग करना सिखा है अगली फाइट के लिए वली सिंदा नहीं बचेगा अगर ऐसी बाती तो तुमने उसी वक्त क्यों नहीं किया कुछ? तुमने अपने कोच से कहा था कि ये वाली का आखरी मैच होगा? तुम मेरी पाते सुने सर ये इंसान आपको कुम्राचान कोशिश कर रहा है सर तुमने कहा था या नहीं? हाँ? हाँ? लेकिन मैंने उस मकसद से नहीं थी जैसा आप लोग समझ रहे हैं अच्या ताशा तुमने चेक करो ये सर सर ये अदमी टॉरं को पसाने की कोशिश कर रहा है बॉक्सिंग में ये सब तो होते ही रहता है ये कोच के लिए ये सब बच्चे के समान होते है और कोच ऐसा सोच भी कैसे सकते हैं सर रिंग के अंदर सब दुश्मन होते हैं लेकिन रिंग के बार सब दोस्तों सर से ये देखे क्या मला है फ्रे लग के अंदर से ये लोहे का सिक्का पैचानते हो इसे नहीं इसे मेरा नहीं Mr. Toran ये ये गलब आपी का है ना आई ये मेरा गलब से हां तो इसके अंदर मिला हुआ लोहे का टुकड़ा भी आपी का होगा है ना सर हो सकता है इस लड़की ने रखती हो सर तुम्हारा दिमाग ठिकाने पे तो है ये CID officer है ऐसा क्यों करें गिए हां लेकन ये सर ये लोहे काट़ड़ा मिरा नहीं हो चिकता सर तुम्हारे गलाँ सिया है कोई मुझा पाशा रहाँ साल चौय मुझा पेसारा है इस वाली ये बेचारा वारी दो-दो मौत मारा यगे बेचारा दो-दो-मौत दोक्टर सालूं के, दो-दो मौत कैसे हो सकती है? हो सकती है यार विवेक, यहा हो गई है इस वाली की, दो-दो मौत एक आदमी की दो-दो मौत? अभीजीत, इस बेचारे का खून भी हुआ है और इसकी मौत भी हुई है क्या बात करें डोक्र सर्ब? अभीजीत, खून होता है, मौत मौत होती है दिख देख तुम खुदेगा, यहां यह देखो, इसकी जबान देखो तो काफी फूल गई है, काफी मोटी हो गई है अभीजीत, आप जबान मोटी हो गई है और यह एक तरह की ऐलर्जी का स्म्टम है एलर्जी कौन सी एलर्जी है काली मिर्च ब्लेक पेपर की एलर्जी है इस आदमे को काली मिर्च की एलर्जी ये कौन सी एलर्जी है सर प्रेड़े एलर्जी कही किसंगे होती है इस आदमी को काली मिर्च ब्लेक पेपर की एलर्जी है मतलब यह कोई ऐसी चीज नहीं खा सकता जिसमें काली मिल जो और जब मैंने इसका पेट काट करके देखा तो मुझे क्या मिला आव बताता हूं इसके पेट में मुझे यह मिला और इसे चेक करने से पता चला कि मैट से पहले इसने कुछ बिस्किट खाये थे और जूस पिया और एक खास किस्तिक डिश काई थी जिसका नाम है ठाइप रॉंस और उस ठाइप रॉंस में ब्लेग पेपर काली मिर्च थी अगरसा अगर वाली को कालिमर्च से अलोजी थी तूसने इसी डिश खाई एक्विटिसमे कालिमर्च थी शायद वाली ने ये डिश अनजाने में खाली उप बिलकुल साही अबीजी इसे पता ही नहीं हो क्योंकि in fact थाय प्राउंस में काली मिर्च होती ही नहीं वाट? यहाँ जब मैंने इंटेनट पर देखा की थाय प्राउंस कैसे बनाई जाती है तब मुझे पता चला कि थाय प्राउंस में थो लैग फैपर डलता ही नहीं । वाख़ी? मतलब सर, किसी ने जान बुच के ये काली मिर्च इसके डिश में डाली है बिल्कुल ठीक प्रेडी तो ये खून है? प्रेडी, जब उस तोरेन ने अपना आखरी पंच इसकी छाती पर मारा तो इसके पेट में जो काली मिर्च थी उसने अपना काम करना शुरू कर ली इसका दम घुटने लगा, इसकी सांस फूलने लगी और हार्ट अटेक की वजए से ये विचरा मारा गया तो अब टोरेन ने वो आखरी मुका वाली की छाती पर नहीं मारा होता तो शायद शायद जिन द्ना होता क्यों? ड़क्टर तारिका ये ठीक कKit कर अ? महिर्य, तुम बात-bad में डाक्टर तारिका को भीच मह बीच्मा कीो लेत हैं? मुझसे बातकरने में प्रबलम यजे नहीं बात करना YOUR प्र्रबलम मैं? ने ने, मुझे रगता है तुम्हे कुछ प्राब्लम है ने ने दोट साब मुझे आप से प्राब्लम नहीं है, मुझे काली मिर्च से प्राब्लम है हाँ मैं मैं यह सोच रहा हूँ, डॉक्टर साब कि काली मिर्च की एलर्जी की वज़े से क्या किसी की मौत हो सकती है हो सकती है विजे, बिलकुल हो सकती है लेकिन बहुत कम केसे समें सच मुच, पहली बार सुना है मैंने कि किसी की मौत काली मिर्च ब्लाइक पिपर से हो सकती है ये थाई परॉंज अने कुछ देर ही घाया होगा उसने अगर हमा भू आदमी जए जिसने थाई परॉंज में काली मिट्श मला कि ये और्फ कहा होगा यह अगर पहले हमें ये पता लगाना होगा कि वाली की छाथी पर टोरें ने मुक्का जानबूच के मारा था या अंजाने में सर जानबूच कर नहीं मारा होगा क्योंकि टोरेंट के ग्लाव्स में से हमें वो लोहे का सिक्का भी तो मिला था अगर लोहे का सिक्का इतनी जोर से लगने के बाद भी मैं वाली की छाती पे किसी तरह का घाम क्यूं नहीं मिल करेक्ट ये बात तो सोचने वाली है विवेक बॉक्सिंग गलव स्पैन के इसके अंदर लोहे का सिक्का डाल के अगर कोई किसी पे वार करेगा तो घाव तो हो गई मैच के वीडियो रिकाडिंग चेक करते हैं देखे जरा क्या क्या हुआ था बॉक्सिंग रिंग में वाली की बॉक्सिंग टेकनिक बहुत अच्छी है साथ अच्छा प्रेडिंग तुमने कभी बॉक्सिंग देखे एटी उपे हाँ हाँ क्यो नहीं मैं तो पहले बॉक्सर ही था इसमें हसने जसी क्या बात है अब सर ऐसी हैसी आगए आप बॉक्सर है यह सोचके मुझे हैसी आदे मैं जोकर लगता हूँ तुमको हेवी वेट में दस फाइट कर चुका हूँ मैं क्या बात कर रहा है क्या हुआ था उन दस फाइच में रिजल्ट पुछने की क्या जरूरत है फिर भी फ्रेडी हुआ क्या था छोड़ी है ना सर आपको तो गर्व होना चाहिए फ्रेडी एक बॉक्सर था गर्व है मगे हुआ क्या था उन फाइच में आखरी मैच में क्या हुआ यहादी नहीं आ रहा है सर रिंग से बाहर ले चाना पड़ा सिधे अस्पताल इसलिए तुम्हारा दिमाग अविदाद हिला हुआ है एक मिटेक मिटेक पर इस शौट कुझा रिवाइंग रिवाइंग बस वियां से प्ले करो स्लो मुशन में फ्रीज यह देगा क्या सर टुम्हार आंफ़ीपंच तुम्हारा अपने दाये अछे रुप से दाइं हाथ से अधाशा वो लोही का सिख्का किस गव मिला दा सबाय में जस हाथ से टुम्हारा वो लोही का सिख्का उस गल theater इस मतलब है इसका मतलब है जिस किस popeji वो लोहे का सिख्खा उसके गलाव में रखा, वो ये भूल गया, के टुरेन जालतर अपने पंचस ताएं हाथ से मारता है, इस राइट हैंडर वो लोहे का सिख्खा किसी ने बाद में रखा उसके गलाव में, तो ये टुरेन को फसाना चाहता है अरी, आप लोग? जिया, हम यह पता करने आये हैं के मैच से पहले, वाली कहां गया था? लेकिन सर, अब यह सब पता करने से क्या मिलेगा? खुनी तो पकड़ा गया है ने सर, वो टॉरेन, जिसने जान बुचकर वो पंच मारा था और आप लोगों को तो सभूर दू मिल गया है सभूर, आपका मतलब है वो लोहे का सिक्का? जी वो लोहे का सिक्का किसी ने बाद में टॉरेन के गलाव में डाल दिया था हमें गुमराख करने के लिए क्या? बाद में डाला गया? यह क्या कह रहे हैं सर आप लोग? सच ही कह रहे है, सच आप मेंसे कोई नहीं चाहता था कि असली खुनी पकड़ा जाए आपका इशारा कही मेरी तरफ तो नहीं है इशारा सबकी तरफ है, सभी इशक के डायरी में मैच से पहले वाली कहां गया था लेकिन सर वाली का खुन तो मैच में हुआ था ना? हाँ, मगर उसे पहले वो कहां गया था? जी वो मेरे साथ था, सर कहां गयते तुम लोग? हम दोनों खाना खाने गयते, सर खाना खाने गयते? और कहां गयते खाना खाने के था? रंगीनी रेस्टोरेंट में रंगीनी रेस्टोरेंट यही पेए दो तुम लोग? सच बोल रहो हो ना? जी सर, यही आये थे हम किस टेबल पे बेटे दो तुम लोग? वाला टेबल सर, वही बैठे थे हम वहाँ पे? जी जलो उस वेटर की शकल यहाद है, जो खाना लेकियाद है इस टेबल पे? उस वेटर को देखूंगा तो शायद पहचान लो जरा नजर खुमाँ चारो तरफ, देखो, वो वेटर का ही नजर आ रहा है नहीं सर, इनमें से तो कोई नहीं है देखो, मैंने तुम्हें जो काम का है, वो काम पूरा होना चाहिए जब आप यहाँ पे वाली के साथ खाना खाने आये थे तो आपने क्या ओडर किया था? याद तो है सर, पर आप यह क्यों पूछ रहें सर? रोटीन इनक्वाइरिंग क्या बात है सर? आपके अपे जितने वेटर्स काम करते हैं वो सब आज आये सुबा तो सभी आये थे हाँ मगर एक वेटर के पेट में दर्ध हो गया था तो वो छुट्टी लेकर घर चला गया था सर पार चश्चिकन लॉली पप मंग आए था अच्छा वाली ने क्या मंगवा था? वाली ने थाइप्र उन्गे था सर तो अब अब हमें यह बता ही है कि थाइप्रॉंस पर नमग दलता है? या काली मरच? यह कैसे सवाल है यहमें कैसे बता सकता हूं? मैं कोई शैक थोड़े हूँ नाम क्या उसका है हेमंद नाम है सर उसका है हेमंद यह हेमंद का रहा है तो मालूब यह हो यह ही जोर आप यह हां नमस्ते नमस्ते कौन है आप दो हमलग शैयी सहे हैं CID? यहाने पुलीस? जी यहान हम लोग हमन से कुछ बात करना चाहते हैं हमन अगर मैं हमन? क्या का मैं हमन से? देखिया में उस्ते पूच्टाश करनी है क्या वो? वो घर नहीं है क्या गया? कुछ बता कर नहीं क्या जब वापस लोड़ेगा? क्या बता तो ठीक है आप हमारा यह कार्ड रख लीजी कि वापस आजा तो हम इंपॉंपर देला जी थैंक्स जब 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 एक्स्कूज मी क्या? यह दरवासा पन क्यों है? रहा? तरीक हांवम तच सेउता कि इप उसससा ए दरवादा बनते ना आपने एमति खूड कोट बोला आज दर आजद़ आजफे भाटा दरवादा बेटा एमन बाझत बाग्ण तटा एमन इसर आज़ और तो कोई भी नही है फंग है Mommy टेंक घज़के ते के अझान, यहारी है! कैसे नियों से खोवा है! बज़े काश्यम, बजए लो एकमा का दो एकमा रहा है! बज़े कर से दो कि अचलर दो एकमा एकमा माणों हुआ है! जो कि अचलर एकमा बाद हमाराओ!! सब ते होड नीने पड़ गए ये जहर खाथर मरा जहर? क्या है हम इने वेट देखियो? समझ में नहीं आ रहा है सर अगर इसने खुद जहर खाया था तो इसे खिड़की से बाहर कुदने के क्या जुरूरत थी? फिड़ी अगर इसने खुद जहर खाया होता तो जहर की शिशी यहां आसपास पड़ी भी दिखाई पड़ती मगर यहां तो कोई बॉटल है नहीं यह बात तो है सर जहर की बॉटल कहीं दिखाई नहीं पड़ रही है और शायर दिखाई पड़ेगी भी नहीं क्योंकि जहर उसने खुद नहीं खाया किसी और ने उसे जहर खिलाया है यहां आने से पहले और जैसे हम लोग यहां घर के अंदर घुस रहे थे तब ही वो यहां से बाहर भागने की कोशिश कर रहा था और तब ही जहर का असर हो गया और वो खिडकी से बाहर गिर कर मर गया खिड़की से कुट्टे टाइम जहर का सर ऐसी ही हुआ होगा और हो ना हो वाली के खाने में ब्लाक पेपर भी इसी वेटर ने मिलाई एक काम करते हैं इस गर की तलाशी लेते हैं अची तरह से कुछ ना कुछ तो मिलेगा यह देखिए सर पांसो पांसो की थपियां में तो लाख हुआ हैं एक मामुरी से वेटर की घर में इतनी जारी पैस 실망 वाली के खाने में एक काली मिर्च डालने के पैसे सर tag फिडी, तुम दे कभी-कभी बहुत काम की बात कर लेते हों। मैं तो हमेशा काम की बात करता हूं, सर। समझने वाले नहीं समझते तो, मैं क्या कर सकता हूं। अब सोचने वाली बात ही है, फिडी। इतनी सारे पैसे, सेमंद को किसने दिये होंगे। लिए किसने होंगे। सर अब सोचने लगए। सर मान ले थे कि उस आदमी ने वाली के खाने में काली मिरश मिलाने के लिए। अब को यह कैसे मालूम था कि वाली उसी रेस्ट्रोन में जाने वाला है। जहां पर हिमन्त काम करता है वाली के पेट में अगर चुहे दोड रहे थे तो वह कहीं पे भी जा सकता था सर्थ यह बात तो है वाली किसी और रेस्टोरेंट में भी जा सकता था रंगनी रेस्टोरेंट में ही क्यों गया सीधी सी बात है सर वो खुद वहाँ पे नहीं गया होगा, उसे वहाँ पे ले जाया गया होगा वाली के कोश से पोस्ताज करते हैं वही बताएगा कि वाली रंगनी रेस्टोरेंट में क्यों गया था और इन नोट्स के सीरियल नमर से पता करो किस पैक ने दिये हैं ये नोट्स आप लोग बार बार पुझे परिशान क्यों कर रहे हैं? क्या कर रहे हैं अब हमारा काम ही कुछ ऐसा है माना के बॉक्सिंग के खयल में हरोश मौत महीं होती तो सर ये तो एक्सीasm Инट आप मालू में ये आपके लिए एक्सीड़र था विजे खान कहा कहते हैं यह भी कोई सवाल हुआ सर वह हुच रहूं जाते हैं अरे? फिर आप यह पूछने लगेंगे कि मैं किस कि साबूं सानाताहूँ. वो भी पूछेंगे? अब यह महत पूछने लागक जाना कि मैं कौन कौन से चटटी बहनताहूँ सर? वो भी पूछलेंगे? अरे? यह जेャ बत्ति भीजी है सर? यह पूछ रहो कहां खाना खाने जाते हो कैसा खाना पसंद है पंजाबी, मुगलाई, Chinese, continent आप बार बार खाने का नाम मतलो सर मेरे मुझ से पानी टपकने लगाए अरे यार जल्दी से बता दे, कौन से रेश्टोरंट में जाता है तू? सारे के सारे चलके उजीपे खा लेंगे अरे, यह एक आद्मी की मोथ हो गई है और आप लोगो खाने की सुझ भी ये रंगीनी रेश्टोरंट के सर हैगा पढ़े नीज़ न्हां कि мыत्हत था हड़ा वह ख़ो कि देना रेस्ट्राइंग जयाँ मेरे नींे दो आए टेशेशा के आप पक्वास नहीं है संद्ञ रहिए हिए सच अच हिश तो मह जा लम्जात की वाली के खाने में काली मेझाए क्लाने के ले एक एमंद को पैसे दिये गए एमंद कौन एमंद मैं किसी एमंद को नहीं जानता सर लगता है तुमारा दिमाग खोल नहीं पड़ेगा हाँ सर मैं ही मैं ही जान मुझकर भाली को रंगिरी रेश्ट्रेट में ले गया तो सर किसने कहा था तुम्हें ऐसा करने के लिए मैं उसका नाब नहीं जानता सर मैंने सिर्फ उसके आवाज सुरे थी फोन पर कह रहा था कि अगर मैंने ऐसा नहीं किया तो मैं मेरे बच्ची और बीवे को मारतेगा सर मेरी बच्ची कौन से उसकूल में पढ़ती मेरी बीवे कौन से दुगा ससाड़ी खरीती इस सब उसे मालूमता सर यह सिर्फ सुनकर मैं पहुचकर रहा है सर और मैंने वैसा ही किया जासा उसे कहा था सर अगर अगर इसी बात ही थे तो मैं सी एडी के पास आना चाहिए था हमसे मदद मागनी चाहिए थे तुम्हें अगर उसे प्दा चल गा कि मैं हम लोग की मदद ले रहा हूँ तो बताने क्या कर देगा सब मेरे बच्ची और बीवी के साथ पूंगर के साथ अगर के साथ मैं लिए ने रहा हूँ ने बेजिए लोग लेने के बाद आप वापस कर सकते है या नहीं जब तक हम लोग यही repent आपको लोग नी नहीं दे सकते साथ साथा कैना का आप लोग देना, ही नहीं झालते है यह फकार ही अपन फों प्रवार निलता है कौन सा फ्रवार लोन का मुझे लोन नहीं चाहिए तो फिर क्या चाहिए मैं इस्पेक्टर दया हूं C.I.D. से C.I.D. से क्यों क्या नकलिनोड़ का चक्कर है नहीं खुन का चक्कर है खुन वही बैंक पे आपने वाली का नाम तो सुनाई होगा वाली? कौन वाली? वो बॉक्सर अच्छा अच्छा वो हाँ आज कल तो हर निउस चनल पर उसी के चर्चे है उसी केस के सिलसले में मैं आपसे बात करने आया हूं मगर उसकी मौत तो बॉक्सिंग मुईती फिर आप यहां बैंक में क्या करें पिछले अर्टालीस घंटों में जो कुछ भी पैसों का लेंदेन हुआ है आपके बैंक में मुझे उन सब की लिस्ट चाहिए जो जो पैसे दिये गये हैं और जो जो पैसे आया है वो सब क्यों चाहिए? बताया ना आपको खून का मामला है सारी सर यह हमें अलाउड नहीं है हम अपने कस्टमर की इंफॉर्मेशन को बहार नहीं जे सकते हैं मैं यह नहीं कर सकता हूं देखे मैनेजर साहब मैं वारंट लेकिया सकता हूं क्या पिएंगे सर आप चाहे लेंगे? नो, थैंक्स सर यह यह लिस्ट लिजी सर अज़ जिसको नए नोट्स दिये हैं उनसब के लिस्ट है इसमें? सर जिनको नए नोट्स देते हैं उनके बारे में पोने में लिख लेते हैं ओच ओच ठीक है, तुम जौँ सर, मैंने पूछा दना आपसे कई नकली नोटों का चक्कर तो नहीं है नकली नोटों का नहीं, असली नोटों का चक्कर है यह रहा कुछ मिला कह सर? यह कोई जैश है जैश? यह जैश लखमारा थैंक्स जोच खोली इसने? यह जोच खोली तो है यह कर रहा है कि इसने उस आदमी को देखा नहीं सिर्फ आवास सुनिए सिर्फ आवास सुनिए वो इसे फोन पे दंकी देता था और उसी ने पैसे दिया हैं मन को मैं बताता हूँ कौन है वो आदमी कौन है? जैश लखमारा जैश लखमारा? हमन के खर्से में जो पैसे मिले थे वो पैसे केरा बैंक के जैश लखमारा के अकाउंट से आए हैं तो पिर इस जैश लखमारा को फोरान पकड़ लेना चाहिए एड्रेस है ने उसका? तो शुब काम में तेरी कैसे? लो आगरा में मार देते हैं तोड़ा सही है वेटा हेमं को भी जैश नहीं मारा होगा आगे बंगला दिख रहा है सर? यह है यही राप लॉट नमबर 27 लॉट नमबर 27 यहां तो पोई चपकेदर में ने दिखना है चलो देखते है यह भाग तो नहीं है? लग तो ऐसा ही रहा ऐसा यह बढ़ दो सकता है के घर के अन्द चुपके बैठा है कि पूरे घर की तलाश लो जल्दी कि पूरे लो जरी नह बाद कोई अन्याल कि अन्याद की तलाश कोई दोल्दी भीन आए, आए, आए! में यह तो टोरेन अदुन्ध मगर सी यह यहां पर क्या कर रहा था जैस के दर में सर इसकी भी होट ने ले पड़ेश सर कोई जहर पी के कबड में क्यों बैठ जाएगा जहर पिने के बाद इसे ठंड लगी होगी ठंड वन्ड की बाद छोड़ो फेडी सोचने वाली बात ये है कि ये टोरेन जैश के गर में क्या कर रहा है सर लगता है कि ये भी इसमें इन्वाल्वड होगा अगर टोरेन इसमें इन्वाल्वड है तो इसका मतलब है इसने वो मुका जान बुच के मारा था हूँ वाली के चाती में मगसा में वो लोए का सिका टोरेन के लेफ्ट गलाव में मिला था और अगर वो सिका टोरेन खुट डालता तो वो सिका में राइट गलाव में मिलता से लेफ्ट गलाव में नहीं क्योंकि मैच का आखरी पंच टोरेन ने राइट गलाव से मारा था से टॉरेन इस प्लान के बारे में जरूर कुछ ना कुछ जानता था वरना जैश उसे क्यों मारता हूं सोचने वाली बात यह है जैश ने टॉरेन को मारा क्यों अगर टोरेन इस प्लान में मिला हुआ है तो टोरेन का कोच भी कुष्ट न कुष्ट तो जानते ही होगा और ये टोरेन अब टोरेन नहीं रहा ये विचारा एक लाश बन गया है और ये लाश ऐसे ही नहीं बना है इसके पिछे जरूर कोई बड़ा चक्तर है प्रेडी विवेक तुम लोग तोरेन के कोच से जाके पूछ ताज करो तब तक हम इस गर की तलाशी लेते हैं ये सर जाओ है ये ये हरं ने ऐसर, है कि आप लोग यहां मुझे बतातिया ऊता Mैं रूरा है और दिलने के शलाता क्या लोगा माए बिलाए या की अधर सबढर करें भूला कर लें डोंड़ लें वह इसम्हम नहीं तthing बहुदे प् Genesis सूटकेस है दूप में सुखाने की कोशिश कर रहा था सर अगले सूटकेस छब हमारे था हमें रास्ते में एक लंगूर मिला था लंगूर? रास्ते में? अरे सर उसने आपको हेलो बोला है लंगूर ने मुझे रास्ते में हेलो बोला? अरे सर बहुत अच्छा मजा करते हैं सेरा हां उस लंगूर का नाम जैश है जैश जैश? अरे जैश का नाम नहीं सुना आपने? नहीं सर, मैं किसी जैश को नहीं जानता सर इस जैश के घर में हमें टॉरेन की लाश मिलिये समझे क्या? टॉरेन की लाश? की फिलटेज फिल्ट फिल्टति कन् फिल्ट है आपको जैश के बारे में कुछ तो पता होगा देखे सर, मैं सच कहा रहा हूँ, सर, मुझे सिर्फ इतना पता है कि जब मैं टॉरन के चेंजिंग रूम में गुसा तो, देखो मेरा दिमाग मत खराब करूँ, चुप जाप वैसा ही करो जैसा मैं चाहता हूँ, मैं, समझे? अगर मेरे कहने के मताबिक तुमने वैसा नहीं किया, तो सारी दुनिया के सामने तुम्हारा बांडा भूड़ दोगा, और सब को पता चल जाएगा, समझे? बस सर, मुझे इतना ही मालूम है, टॉरेन ने उस आदमी का नाम बोला था, नहीं सर, ये टॉरेन जैसी ही बात कर रहा होगा, और कुछ सुना अपने, वो क्या बात कर रहा था? नहीं सर, वो बार बार एक ही बात कहे जा रहा था, कि मैं तुम्हारा भांडा फोड़ दूँगा अगर तुमने मेरा काम नहीं किया तू. सर, ये टॉरेन के जब तोरेन को फोन पर बात कर रहा था, तो शायद वो जैस सी बात कर रहा था, और तुड़े इन जैश को कह रहा था कि अगर उसका काम नहीं हुआ तु वह जैश का भंदा फूर देगा मुझे लगता ये तॉलेन जैश को ब्लाकमिल कर रहा हुआ हुआ क्यों? ये तु वाली है? अगर याद में गौन इसके साथ में? शायद ये जैश है? वाली और जैश? सर इसका मतलब है कि टॉरेन भी जैश को जानता था और वाली भी जैश को जानता था इस उल्टा भी बोल सकता है कि जैश टॉरेन को भी जानता था और वाली को भी और इस फोटोग्राफ को देखे लगता है कि दोनों जिग्री दोस्त है तो फिर सर जैश ने टोरीन का खून क्यों करवाया हुदा जब चुप जाओ सब्सक्राइब झाल्बटको लगता जब शेगा लोकिव लगता। ये लाइट को या हो जा जो बिजली का बिल नहीं बरोगे तो ऐसा ही होगा को बाप लो अब जिसकी अवाप की तो को यह वाली को आप जो आफ वाली और मेप एक दूसरे को कॉलिज के दिनों उसे जानते थे उसने मुझसे तीन लाग रुपए उधार लिये थे मुझे लगा मुझे लगा कि वो लॉटा देगा लेकिन वो वो पैसे लेकर भाग क्या बड़ी मुश्किल से वो पैसे मैंने अपनी बहन की शादी के लिए जमा किये थे वक्त पर शादी नहीं हुई तूट गई और मेरी बहन ने आत्मात्या कर ली और उसी वक्त तुमने ठान लिया कि तुम बदला लो गिया क्यों? हाँ काफी साल बीद गय मैंने बहुत पैसा कमाया मैं अमीर बन गया एक दिन अचाना अचानक टीवी देखते वक्त मुझे पता चला कि वाली बहुत बड़ा बॉक्सर बन गया है मैंने प्लान बनाया उस वेटर को पैसे दिये ताकि वो उसके खाने में काली मिर्च डाल दे उसी के खाने में जहर मिला कर उसे मार दिया और जब जब वाँ मैच हो रहा था न उस वक्त मैं वहीं था और मैच खत्कोने के बाद मैं चुपके से टोरिन के रूम में गुजा और उसके गिलब में वो लोहे का सिक्का डाल दी मगर दुमने गल्दी कर दी तुमने वो लोहे का सिक्का डाय गलब में डालने के बज़ा है बाय गलब में डाल दी क्यों हाँ जब टोरिन को पता चला कि उसके गिलब में वो लोहे का सिक्का मैंने डाला तो उसने मुझे ब्लैक मेल करना शुरू कर दी कहने लगा कि सारी दुनिया के सामने तेरा पड़ा फाश कर दूगा मुझे दमकाने मेरे गड़ चला रहा और उसी वक्त उसी वक्त मैंने उसे भी मार दी अब इसके आगे कोई चांस नहीं है कोई और प्लान पनाने का तीन तीन खून की है हासी तो हुकी रहेगी